Guys, welcome to my channel SMTarotcardreading। और आज की टैरो कार्ड रीडिंग में देखेंगे कि क्या आपके पर्सन आपकी लाइफ में लौट कर आएंगे और क्या उनके साथ आपके रिश्ते, मतलब क्या आपके रिश्ते का फ्यूचर है उनके साथ, इस चीज़ को चेक करेंगे। ठीक है, तो एनर्जीज़ को देखते हैं और जिसके लिए भी आप इस रीडिंग को देख रहे हैं ना, उस इंसान का, उस पर्सन का ना आप नेम ज़रूर ले लीजिए ताकि एनर्जीज़ जो है वो आपके साथ ना फुल कनेक्ट हो जाए। तो इसीलिए नेम लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेम ज़रूर ले लीजिएगा अपने पर्सन का और देखते हैं कि उनका क्या है, आप लोगों का क्या फ्यूचर है और क्या वो लौटेंगे आपकी लाइफ में, आपकी ज़िंदगी में। कलेक्टिव रीडिंग है एंड जनरल रीडिंग है, टाइमलेस है मतलब। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट कार्ड जो आया है वो यहाँ पर एंजल ने ही दिया है। ठीक है, क्योंकि एनर्जीज़ में यहाँ पर जो दिख रहा है वो यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपका जो रिश्ता है वो कहीं ना कहीं यूनिवर्स ने आपके रिश्ते को बनाया है, आप यूनिवर्स ने आपको मिलाया है, आप ऐसे समझ सकते हो। क्योंकि देखिए कहते हैं ना कि बिना उसकी मर्ज़ी के, ऊपर वाली की मर्ज़ी के एक पत्ता भी नहीं हिलता है, सुना है ना आपने। फिर आप और आपके पार्टनर कैसे मिल गए, सोचने वाली बात है ना, कैसे मिल गए, क्यों मिले, किस लिए? क्योंकि आपको यूनिवर्स ने मिलाया है। आप लोगों का कर्मा एक साथ लिखा हुआ था, आप लोगों के डेस्टिनी में आप लोगों का प्यार लिखा हुआ था और कहीं ना कहीं एक दूसरे के लिए आप लोग बने हो, है ना। देखिए कभी-कभी समटाइम्स क्या होता है कि आप ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि भाई मैम हमारा और उनका तो कोई वो नहीं है, कैसे मिल गए, अचानक मिल गए। बहुत सारे लोग मेरे पास इस बात को लेकर बोलते हैं कि मैम हमारी तो एज इतनी है, उनकी एज इतनी कम है, या उनकी एज ज़्यादा है, मेरी एज कम है, डिफरेंस है, मैम नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, बहुत दूर रहते हैं, मैं यहाँ वो वहाँ, मैम कैसे मिल गए। मैं एक ही चीज़ उनको समझाती हूँ कि भाई आप इस चीज़ को छोड़िए कि आप कैसे मिले, कहाँ मिले, क्या मिले। आप ये सोचिए कि आपका ये पार्टनर के साथ पिछले जन्मों, सात जन्मों का रिश्ता था, पिछले जन्मों जन्मों का रिश्ता था। इन इंसान की, इस पर्सन की एनर्जी आपकी एनर्जी इसके साथ कनेक्ट थी। ठीक है, यूनिवर्स ना हमेशा बताते हैं कि भाई इनके साथ आपका ये है वो, तो कहीं ना कहीं यूनिवर्स ने आप लोगों को मिलाया है और यूनिवर्स जो है वो इनके साथ आपका जो है वो रिश्ता पिछले जन्म का था, पास्ट का था, इसीलिए आप लोग मिले हो। तो the creator का कार्ड हमें आज पहली बार यही कहने को आया है कि भाई कहीं ना कहीं जिस पर्सन के लिए आप इस एनर्जीज को देख रहे हो, इस इंसान के साथ, इस पर्सन के साथ, चाहे मेल पार्टनर हो चाहे फीमेल हो, जन्म जन्म का बंधन है, जन्म जन्म का रिश्ता है, वो इतनी आसानी से टूटने वाला नहीं है, वो इतनी आसानी से ख़त्म होने वाला नहीं है। तो एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है। टर्निंग इनका कार्ड है, टर्निंग इनका कार्ड हमें क्या बता रहा है? टर्निंग इनका कार्ड ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं जो सिचुएशन है उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपके रिलेशनशिप में चेंजेस आएंगे। यानी कि कहीं ना कहीं अगर आप लोग के बीच में इस समय नो कांटेक्ट स्थिति है और पूरी तरीके से आपका पार्टनर एकदम आपसे दूर हो चुका है, तो कहीं ना कहीं एनर्जीज क्या होगी कि उनको खींचकर आपकी तरफ लेकर आए। क्योंकि थर्ड पार्टी सिचुएशन अगर आपके रिलेशनशिप में आ चुका है, थर्ड पार्टी आ चुकी है आपके रिश्ते में, तो भी आपका पार्टनर थर्ड पार्टी को छोड़कर आपकी लाइफ में लौट कर आएगा। इतना ज़्यादा इस इंसान को आपसे अटैचमेंट है, इतना ज़्यादा इस पर्सन को आपसे प्यार है। तो आपका प्यार, आपकी मोहब्बत, एक दूसरे के करीब आपको रहने का जो एक फीलिंग्स है, वो जो अटैचमेंट है, वो आपको एक दूसरे से अलग होने ही नहीं देगी। तो ये एनर्जीज यहाँ पर मुझे शो हो रही है, ठीक है। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, स्थिति नो कॉन्टैक्ट है, लेकिन ये प्यार बहुत करते हैं और डेफिनेटली लौटेंगे। द न्यूज़ का कार्ड है जो कि इस चीज़ को बता रहा है कि आप लोगों के बीच में कहीं ना कहीं दोबारा से एक न्यू फ्रेश बिगनिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। इस चीज़ को भी बता रहे हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर आपके पर्सन ना बहुत ज़्यादा आपको लेकर तड़प रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनकी फीलिंग्स में लव है और कहीं ना कहीं आपसे दूर होकर इनका हाल जो है ना बहुत ज़्यादा बुरा है। एक तो मन नहीं लगता है, ठीक है, कहीं भी मन नहीं लगता है, हर वक्त आपके बारे में सोचते रहते हैं। अच्छा, एक चीज़ और मैं बोलूँगी, यहाँ पर ना मुझे किसकी शादी दिख रही है, एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग फ्यूचर में आपकी शादी इनके साथ हो सकती है। फ्यूचर में कुछ ऐसा हो सकता है डियर गाइस, बहुत बड़ा कुछ ऐसा हो सकता है जिसमें और जो पार्टनर की एनर्जीज़ आ रही है वो कहीं ना कहीं एक न्यू बिगिनिंग का साइन है, एक न्यू बिगिनिंग को बता रही है। और जो पार्टनर है ना बहुत ज़्यादा आपको लेकर स्ट्रेसफुल एनर्जीज़ में हो रहे हैं, ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं पर्सन, है ना। क्योंकि देखो क्या है ना कि इनको ना आपसे बहुत ज़्यादा प्यार है, बहुत ज़्यादा मतलब अटैचमेंट है। दूसरी चीज़, आप दोनों के बीच में ना किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया है, कुछ ऐसी आर्ग्यूमेंट्स हो गई हैं जिसकी वजह से ये ना काफ़ी ज़्यादा इस समय तनाव में ही शो हो रहे हैं पार्टनर। तो यहाँ पर राशियाँ जो बन रही हैं मैं बता देती हूँ आपको, एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, जेमिनी, लिब्रा है, पाइसेस, लियो एंड कैंसर की एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है आप दोनों के बीच में। एक तरीके से ना आ, मतलब रोते बहुत ज़्यादा है ये, और थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट भी यहाँ पर शो हो रही है। मुझे ऐसा लगा सिर्फ फैमिली है यहाँ पर थर्ड पार्टी के रूप में जो आपको अलग करवाना चाहती है या जिसकी वजह से आप लोग के बीच में आज इतनी ज़्यादा दूरियाँ हो गई हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी यहाँ पर दिखाई दे रही है। अल्फ़ाबेट मैं बता देती हूँ, अल्फ़ाबेट एफ के आर है, एच एस है, पी टी है, ए बी और एन एम है, यू एस है और एल भी दिख रहा है, ठीक है, टी एन एन, टी और एन, ठीक है, ये दिख रहा है।
तो यहाँ पर ना एनर्जीज आ रही है जैसे कि नाराज़ की किसी बात को लेकर या नाराज़ हो रहे हैं आपके पर्सन इस समय पर। हो सकता है कि आप लोग के बीच में जो इतनी ज़्यादा दूरियाँ हो गई है ना, उन दूरियों की वजह से थर्ड पार्टी पर बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रहे हैं या बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रहे हैं। तो इस समय जो पार्टनर की एनर्जीज आ रही है ना, बहुत ज़्यादा आपको मिलने का मन कर रहा है, उनका प्यार बहुत कर रहे हैं, करते हैं आपसे, ओवर थिंकिंग बहुत कर रहे हैं इस समय और बहुत ज़्यादा गुस्सा और नाराज़ हो रहे हैं थर्ड पार्टी पर। यहाँ पर जो आ रहा है एनर्जीज में चेंजेस है, मतलब चेंज हमें क्या बता रहा है, चेंज हमें ये बता रहा है कि कुछ ऐसा होने वाला है आप दोनों के बीच में जिससे आपका जो रिलेशनशिप है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाए या फिर स्टेबल हो जाए। सो डियर गाइज, ये थी reading. I hope so connect की होगी मेरी रीडिंग। पर्सनली गाइडेंस के लिए वीडियो पर नंबर है। And take care, bye bye.